नमस्कार दोस्तों मैं नीटो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल बैस्ट हैल जिसमें दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि सराब की लट को कैसे छोड़े हमेशा के लिए गर पर एक अईरवेधी ग्रेलू नुश्का उपयोग करके बिल्कुल फ्री में अब दोस्तों सराबी दो तरह के होते हैं एक तरह का सराबी होता है जो सराब की लट को छोड़ना चाहता है अपनी मर्जी से एक सराबी होता है जो सराब की लट को छोड़ना ही नहीं चाहता तो ये वीडियो उन लोगों के लिए जो सराब की लट को छोड़ना चाहते हैं या फिर वो ज्यादा मात्रा में सराब का सेवन करते हैं और उस ज्यादा मात्रा में करने से उनको प्रेशानी और उसको कम करना चाहते हैं उनके लिए ये वीडियो है और जो इस वीडियो में मैं आपको घ्रेलू नुस्का बताऊंगा मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ 101% आपको इस नुस्के का रेजल्ट मिलेगा बिना साइड इफेक्ट के और आयरवेतिक नुस्का है और 101% आपकी शराब की लट छूट जाएगी तो वीडियो को दोस्तो लास तक जरूर देखेगा ताकि आपको अच्छी समझे में आजाए हमने आपको बताया क्या है सराब की लट से या फिर सराब पीने से दोस्तो होने वाले नुक्षान के बारे में तो आपको बताने की जरूरत नहीं ओलेडी सभी जानते हैं क्या नुक्सान होता है अलकोल पीने का अब नुक्सान अगर बताऊंगा तो ज्यादा टाइम देश्ट होगा इसलिए वीडियो को छोटा करते हैं और आपको ब्रीफली बताता हूँ आपको सराब की लत छोड़ने के लिए करना क्या होगा नुस्का क्या है जब भी दोस्तों जो सराब छोड़ना चाहता है फिर सराब के से उनको कम करना चाहता है जब भी आपको सराब की लत लगे सराब पीने का मन करे ऐसे नहीं कि कभी भी आपने सराब पी ली नहीं जब आपको शराब पीने की लत लगे आपका मन करें शराब पीने का तब आप शराब के अंदर यानि की एक इला शराब के अंदर आप जो एक पैग बोल देते हो एक पैग के अंदर शराब के एक पैग के अंदर आप जो सौफ होते हैं सौफ का अरक आता है सौफ का अरक आपको प परने लगाव के नंडर डालके शराब का सेवन कर दीजिये, जो जब आपका कम्न करें यह नहीं दोस्तों यह दियान लगतना aja कभी भी नहीं किसी भी टाइम यह नहीं है कि आप पार बार पीते हो आपको वैसे भी पीनी है क्योंकि आपको लट लगी वे लेकिन अगर आप ये उपाई अगर आप कर लोगे तो हफ़ता दस दिन के अंदर अंदर आपकी सराब किलत याई आपको सराब से घरना होने लग जाएगी शराब को देखते ही आपको उल्टी आना शुरू हो जाएगी आपकी शराब की इलत बिल्कुल छोट जाएगी जो दूसरा नुसका दोस्तों वो यह है कि जो सेव आती है आप एक काम करिए जिसको सराब की इलत छोड़नी है सेव को काटके उसके बीज निकालक उसको पानी के अंदर आधे घंटे तक उबाल लेजिए और उस पानी को भी पी लीजिए अगर आपको पिया जाए तो नहीं तो उस सेव को आप खा लेजिए लगातार एक महिना बीस दिन खा लेजिए कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है सराब से आपकी दूरी बढ़ जा कि और जो लोग सराब का ज्यादा सेवन करते हैं अकर वो छोड़ना नहीं चाते तो वह सराब के सेवन को कम करतेंगे इनि नुसकों को उस्धेक्ट नहीं कई बार लोग क्या करते हैं कि सराब की ल Tutaj 22 लगवा लेते फिर जैसे ही वह सराब पीते हैं क्योंती हो जाती है और होने के बाद उनकी जान तक चली जाती बहुत सारे केसिस ऐसे देखने को मिलते हैं लेकिन जो मैंने आपको नुस्का बताएं दोनों ध्यान से सुनिए और वीडियो दोबारा से देख लीजिए और अपनी सराब किलत आप बिल्कुल आसानी से चोड़ सकते हो बिल्कुल फरी में जो सराब किलत को चोड़ना चाहता है इस वीडियो को दोस्तों जादा से ज्यादा शेयर कीजिए क्योंकि सराब के सेवन से बरने वालों की संक्या दिन पर दिदन बढ़ती है हमारे लीवर कमजोर हो ज सराब से होती है तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा ताकि ज्यादा लोगों के साव्तपन सुट अपना कीमतिश में निकाल कर वीडियो देखने के लिए बहुत भूत धन्यवाद भगवान करे आपका दिन सुब मिलते हैं कर लें श्वात के वै+, दोस्तों आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंशता रहे हर वीडियो हम एल्थ किस पर डालते रहते हैं अगर आप इस वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे तो पर फेस्बुक पेज को लाइक और फोलो कर लीजिए और मैंने एक वेबसाइट बनाई है कले एक नवी वीडियो के साथ अब तक के लिए बाई बाई